Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको class 11 सब्जेक्ट accountancy का जो हमारा चैप्टर चल रहा है Journal का, उसका क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ। 25 का सोल्यूशन कराऊँगा मैं इसमें from the book of d k goel से, ठीक है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। इससे पहले कि मैं ये क्वेश्चन स्टार्ट कराऊँ, आपको एक बार याद दिला देना चाहता हूँ कि यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और इससे, इससे पिछले चैप्टर और जो मैंने क्वेश्चंस करवाए हुए हैं इस चैप्टर के पिछले, वो आप ज़रूर वीडियोस देख लीजिए और अपना कोर्स कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये Journal का फॉर्मेट मैंने बना लिया है, इसमें डेट गिवन है 2017 की और मार्च 4। वो क्या कह रहा है कि परचेज बिल्डिंग फॉर 1,50,000 एंड इंकर्ड एक्सपेंसेस 10,000 फॉर इट्स परचेज। तो वो आपको पता है कि वो उसी के बीच में ही आ जाएंगे, ठीक है जी। वो अलग से कहीं रिकॉर्ड नहीं करने होते, वो पार्ट ऑफ द एसेट ही रहते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा, बिल्डिंग अकाउंट को हम क्या करेंगे, बिल्डिंग अकाउंट को डेबिट कर देंगे। Building account debited to cash account rupees 1,60,000 हो जाएगा, <clears throat> 1,60,000 दोनों को मिला के हो जाएगा। तो ये नरेशन बनेगी being building purchased and expenses incurred, ठीक है जी। उसके बाद है 10, सतीश हु ओड रुपीज 20,000 इज डिक्लेयर्ड इनसॉल्वेंट, वो इंसॉल्वेंट हो गया है एंड 60 पैसा पर rupee is received from his estate. ये आपको पता है कि इसका मतलब वो 60% पैसा मिला है, तो यहाँ पे आएगा कैश से पैसा मिला है, क्योंकि चेक के बारे में कोई बात नहीं करी, तो यहाँ लिखेंगे cash account debited bad debts account debited to Satish. तो सतीश को अब यहाँ पे सतीश से पैसे कितने मिले हमें, 20,000, 20,000 का छः दूनी बारह हज़ार रुपया और ये 8,000 रुपया यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है जी। ओके जी, तो यहाँ पे लिखेंगे being 60% of amount received and remaining is bad debts, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे आएगा 15, पेड रुपीज़ 500 for repair of office furniture. Office furniture के लिए आपने खर्चा पे करना है, तो रिपेयर करवाई है ऑफिस फर्नीचर की, तो रिपेयर में जाएगा, repair account, repairs account debited to cash being रिपेयर चार्जेस पेड, ठीक है जी, सिंपल, ओके जी। तो अब उसमें कितने का है, पाँच सौ रुपये का, पाँच सौ रुपये का यहाँ पे हमारा ये आ जाएगा। उसके बाद अठारह तारीख की एंट्री क्या है, proprietor withdrew personal, uh, for his personal use cash rupees पाँच हज़ार एंड गुड्स रुपीज़ दो हज़ार। तो ये आएगा ड्राइंग्स में, ये आ जाएगा सिंपल एंट्री बटे ड्राइंग्स अकाउंट को हम क्या करेंगे, डेबिट कर देंगे to cash account to purchases account, ठीक है। तो ड्राइंग्स कितना आएगा, ड्राइंग्स है आपका पर्सनल यूज़ के लिए जो कैश था वो पाँच हज़ार का है और ये दो हज़ार का है और टोटल कितना आ जाएगा seven thousand. Being cash and goods withdrawn as drawings, ठीक है जी। अठारह के बाद बीस तारीख का फॉलोइंग आइटम्स है जो परचेज की हैं उसने for business iron safe, filing cabinet, computer, postage and stationery. तो उसका अलग अलग हेड बनेगा। ये हम पहले एक मैं हेड बना रहा हूँ इसमें ऑफिस इक्विपमेंट का, इसमें क्या बनेगा ऑफिस इक्विपमेंट, और उस दूसरा हेड किसका बनेगा पोस्टेज का, postage account, okay, stationery account, ठीक है जी, टू कैश अकाउंट, ठीक है। तो इसमें हमारा ऑफिस इक्विपमेंट में कौन से आएंगे, पंद्रह पाँच बीस और बारह बत्तीस, ये बत्तीस हज़ार तो ऑफिस इक्विपमेंट में आ जाएगा। आयरन से फाइलिंग कैबिनेट एंड कंप्यूटर, ये बत्तीस हज़ार यहाँ पे आ जाएगा। और पोस्टेज का खर्चा दो सौ रुपये का है और स्टेशनरी का डेढ़ सौ रुपये का, और टोटल मिला के ये बन गया बत्तीस हज़ार तीन सौ पचास, बत्तीस हज़ार तीन सौ पचास ये आ जाएगा being amount spent on office equipment, postage and stationery, ठीक है जी, ये यहाँ पे आ गया। उसके बाद हम अगली एंट्री करेंगे, उसके लिए मेरे को Journal का फॉर्मेट थोड़ा एक्सटेंड करना पड़ेगा, ठीक है जी। लाइन लगा लेते हैं Journal के लिए थोड़ी सी और, ये मैं एक मिनट पहले इसका फॉर्मेट बना लूँ, थोड़ा सा एक एक्सटेंड करना पड़ेगा। चलिए ये बाकी सारा कुछ वैसे ही रहेगा।
ठीक है जी। अब यहाँ पे मैं लिख दूंगा Journal continued, Journal continued, तो ये आ जाएगा डेट, ये आ जाएगा पर्टिकुलर्स, ये आ जाएगा ledger folio, debit rupees, credit rupees, ठीक है जी। और उसके बाद हमने ये देखिए लास्ट एंट्री करी थी ऑफिस इक्विपमेंट और पोस्टेज वाली। अब इसे अगली एंट्री देखते हैं क्या है। अगेन 2017 मार्च, उसमें क्या लिखा है, पेड इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, तो इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस करके हमें 28 तारीख का कर देना ये एंट्री। तो यहाँ आएगा electricity expenses account debited to cash account 1600, being electricity expenses paid, okay जी। और उसका है अगला चार्ज डेप्रिसिएशन 10% फॉर 1 ईयर, 75,000 की मशीनरी है, 10% कितना हो गया 7500। तो यहाँ पे जो 31 मार्च की एंट्री आएगी वो आएगी चार्ज डेप्रिसिएशन की, depreciation account debited to machinery, मैं गलती से फर्नीचर लिखने लगा था, मशीनरी अकाउंट, ठीक है जी, 7500 हो गया। ये क्या आ गया 7500, being depreciation charged on machinery, ठीक है जी। उसके बाद 31 तारीख को वो लास्ट एंट्री क्या कह रहा है, लास्ट एंट्री वो कह रहा है कि outstanding wages at the end of the year, तो यहाँ पे लिखेंगे wages account debited to wages outstanding account, ठीक है जी, 6000। ये क्या आ गया बेटे, 6000 का आ गया, ये भी 6000 आ गया, ठीक है। Being outstanding wages recorded at the end of the year, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसी तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बाकी क्वेश्चंस और अपना कोर्स पूरा करते रहिए। ओके जी, डन।